बोलो श्री पुरुषोत्तम भगवान की जय। आज बात करते हैं भगवान पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। यानी ये जो पुरुषोत्तम मास का महात्म्य है, इसको एक महीना पूरा महात्म्य सुनने से सभी मनोकामना पूरी होती है। अब शुरू करते हैं पुरुषोत्तम महात्म्य। पूर्व काल से अधिक मास यानी पुरुषोत्तम मास हर तीसरे साल में आता है। साल के बारह महीनों में हर मास का कोई न कोई अधिष्ठाता देव होता है, लेकिन बारह मास के सिवा जो मास आता है यानी तेरहवां मास जो होता है उसे अधिक मास कहा जाता है। यह मास का कोई भी अधिष्ठाता देव या स्वामी नहीं होता था। इस मास में सूर्य का संक्रमण न होने से लोग इसे व्यर्थ मास में गिनती करते थे, इसलिए यह मास में कोई अच्छे काम नहीं करते थे। इसलिए इस मास को मलिन मास या मल मास के नाम से जानते थे। लोगों के मुख से ऐसा सुनकर अधिक मास को बहुत ही दुख हुआ। लोगों की बातों से दुखी होकर भगवान विष्णु के चरण में गया और अपनी दुख भरी सब बातें सुनाई और अपना अधिष्ठाता स्वामी बनने की विनती की। चरण में आया हुआ मलिन मास पर भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न हुए और भगवान का एक नाम पुरुषोत्तम भी है। भगवान स्वयं उसका अधिष्ठाता पद को स्वीकार करके कहा कि हे वत्स, अब से तू अधिक मास यानी मलिन मास न होके पवित्र पुरुषोत्तम मास से जाना जाएगा और इस मास को दूसरे मासों से बढ़कर श्रेष्ठ पवित्र गिना जाएगा। इस मास में किया हुआ कोई भी धर्म, ध्यान, जप, तप, पुण्यदान, उपवास, एक टंक का भोजन और विधि पूर्वक की गई पूजा भक्तों को उत्तम फल देने वाली साबित होगी। तब से अधिक मास का अधिष्ठाता पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण है। जो भक्त अधिक मास में भगवान के उद्देश्य से स्नान, दान, जप, तप, होम, हवन, स्वाध्याय, पितृतर्पण, देव पूजा आदि करते हैं, उसका सब अक्षय होता है। व्रत धारक को प्रातःकाल में जल्दी उठकर नित्य क्रम करके भगवान वासुदेव का स्मरण करते हुए उपवास या एक समय का भोजन करने का संकल्प करना चाहिए। फिर ब्राह्मण को उसकी पत्नी सहित बुलाकर और मध्याह्न के समय ब्राह्मण के पास पूर्ण पूजन विधि से कराकर कलश को स्थापित करना चाहिए, जिससे अनंत फल की प्राप्ति होती है। जो स्त्री अधिक मास में इस तरह की पूजन विधि करके व्रत करती है, पूरा मास उपवास करके श्रद्धा भाव से पुरुषोत्तम मास की भक्ति करते हैं, उसके पास दरिद्रता, पुत्र का शोक और वैधव्य कभी नहीं आता है। पुरुषों को भी अधिक मास में इस तरह ही व्रत करना, जो मानवी अधिक मास में स्नान, ध्यान, दान, जप तप नहीं करता है एवं पूर्ण भाव से भगवान विष्णु का पूजन नहीं करते हैं, उनको सुख संपत्ति, पुत्र, मित्र और रिश्तेदारों का अभाव रहता है।
यह भविष्य पुराण में अधिक मास का व्रत का ऐसा महात्म्य वर्णन किया हुआ है। जय श्री कृष्ण।